오늘은 거룩하고 오순절 대성회 절기입니다.
आज पिन्तेकुस्त के दिन की पवित्र सभा है।
오순절 구약의 절기명으로 본다면 칠칠절이라고 이렇게도 명명했던 그러한 절기이죠.
पुराने नियम के समय में इस पर्व को सप्ताहों का पर्व कहा जाता था।
오늘이 오순절을 통해서 하나님께서 허락해 주신 성령의 그 축복을 우리 또 시온의 모든 자녀들이 풍성히 또 받아서 받은 그 성령을 가지고 가만히 마음 가운데 담아만 놓으신다면 아무런 의미가 없겠습니다.
आज इस दिन पर सिय्योन की सभी संतान परमेश्वर से पवित्र आत्मा की आशीष प्राप्त करती है। लेकिन यदि हम पवित्र आत्मा को सिर्फ अपने अंदर रखें और उसका उपयोग न करें तो वो अवश्य व्यर्थ होगा।
예, 그래서 성령을 사용하지 않으면 소멸이 되니까 어떻게 해야 되겠습니까?
पवित्र आत्मा की आग बुझ जाएगी यदि हम उसका उपयोग न करें। तब हमें क्या करना चाहिए? हमें पूरी मेहनत से सुसमाचार का प्रचार करने के लिए पवित्र आत्मा का उपयोग करना चाहिए।
열심히 또 복음을 전파하는 일에 받은 바 그 성령을 활용할 줄 또 성령의 힘으로 시온 모든 일류 인생들에게 복된 생명의 그 새 언약을 알지 못하고 아버지 하나님, 어머니 하나님을 알지 못하는 만민에게 하나님을 알고 시온을 올바른 구원을 준비할 수 있는 선포할 수 있는 여러분과 제가 되시기 바라겠습니다.
पवित्र आत्मा की शक्ति से हमें दुनिया के सभी सात अरब लोगों तक जो नई वाचा नहीं जानते, जीवन का शुभ संदेश पहुंचाना चाहिए। आइए हम सभी लोगों को पिता परमेश्वर और माता परमेश्वर के समाचार की घोषणा करें ताकि वे परमेश्वर और सिय्योन को जान सकें और उद्धार के लिए खुद को तैयार कर सकें।
예. 오늘 오순절에 대해서 우리 먼저 레위기서 23장의 말씀 함께 열어보시면서 구약의 그 절기의 의미와 신약의 절기의 뜻을 성경을 통해서 살펴보도록 하겠습니다.
पहले आइए हम पुराने और नए दोनों नियमों में पिन्तेकुस्त के दिन का अर्थ खोजें। आइए हम लेवी व्यवस्था अध्याय तेईस पर एक नजर डालें।
레위기 23장 15절의 말씀 보시면 안식일 이튿날 곧 너희가 요제로 양을 가져온 날로부터 세어서 칠 안식일의 소요를 세우라 했습니다.
लेवी व्यवस्था अध्याय तेईस वचन पंद्रह, फिर उस विश्राम दिन के दूसरे दिन से, अर्थात जिस दिन तुम हिलाई जाने वाली भेंट के पूले को लाओगे, उस दिन से पूरे सात विश्राम दिन गिन लेना।
요제로 양을 가져온 날이라고 하는 날은 바로 어떤 날이었습니까?
हिलाई जाने वाली भेंट के पूले को लाने का दिन कब है? वो प्रथम फल का पर्व है और विश्राम दिन का दूसरा दिन रविवार है।
초실절이죠. 안식일 이튿날 하면 일요일 아닙니까? 예. 바로 그 초실절, 즉 부활하신 그날부터 몇 안식일을 계산하라고 했습니까?
प्रथम फल के पर्व से यानी पुनरुत्थान के दिन से कितने विश्राम दिन गिनने के लिए कहा? सात, यानी सात सप्ताह।
한 안식일은 7일로 구성되어 있으니까 7안식일은 70은 49, 49 그 어, 안식일의 수요를 세우고 제7안식일 이튿날 그럼 바로 며칠째가 되죠?
एक सप्ताह में सात दिन है। सात को सात से गुणा करें, पूरे सात सप्ताह यानी उनचास दिन है। उनचास दिन गिनने के लिए कहा सातवें विश्राम दिन के दूसरे दिन तक, तब वह पचासवां दिन बनता है।
예, 50일째가 되는 날이라고 해서 다섯 오자 열흘 숫자를 써서 오순절이라고
यूनानी में पेंटेकोस्ट का मतलब पचासवां है, इसलिए इसे पेंटेकोस्ट का दिन कहा जाता है। आइए हम फिर से वचन सोलह देखें।
합 50일을 계수하여 새 소제를 여호와께 드리되 10절입니다.
पचास दिन गिनना और पचासवें दिन यहोवा के लिए नया अन्न बलि चढ़ाना। वचन सत्रह, तुम अपने घरों में से एपा के दो दसवें अंश मैदे की दो रोटियाँ हिलाने की भेंट के लिए ले आना, वे खमीर के साथ पकाई जाएँ और यहोवा के लिए पहली उपज ठहरे।
너희 처소에서 에바 천분의 이로 만든 떡 두 개를 가져다가 흔들지니 이는 고운 가루에 누룩을 넣어서 구운 것이요 이는 첫 요제로 여호와께 드리는 것이며 너희는 또 이 떡과 함께 1년대로 흠없는 어린 양 일곱과 두 눈수소 하나와 수양 둘을 드리되 이들을 그 소제와 그 제물과 함께 여호와께 드려서 번제로 삼을지니 이는 번제라 여호와께 향기로운 냄새이며 또 수염소 하나를 속죄제로 드리되 1년 된 어린 수양 둘을 화목제 희생으로 드릴 것이라 하였습니다.
और इस रोटी के संग एक एक वर्ष के साथ निर्दोष भेड़ के बच्चे और एक बछड़ा और दो मेंढे चढ़ाना, वे अपने अपने साथ के अन्न बलि और अर्घ समेत यहोवा के लिए होम बलि के समान चढ़ाया जाए, अर्थात वे यहोवा के लिए सुखदायक सुगंध देने वाला हव्य ठहरे। फिर पाप बलि के लिए एक बकरा और मेल बलि के लिए एक एक वर्ष के दो भेड़ के बच्चे चढ़ाना।
자, 이렇게 구약에서는 바로 초실절 이후 7안식일의 휴일을 채우고 그 안식일이 붙은 즉 일요일 날인 합 50일째 되는 날 그날에 하나님께 예배를 드리던 그 절기가 구약에는 칠절이라는 절기명을 가진 절기였습니다.
इस तरह पुराने नियम के समय में वे प्रथम फल के पर्व से पूरे सात विश्राम दिन गिनते थे और फिर सातवें विश्राम दिन के अगले दिन रविवार को यानी पचासवें दिन वे परमेश्वर को भेंट चढ़ाते थे। यही पुराने नियम में सप्ताहों का पर्व था।
그럼 이 절기를 제가
आइए हम इस पर्व के पीछे का इतिहास देखें।
이스라엘 백성들이 애굽에서 나와서 홍해를 건너 홍해를 건넌 50일 모세 첫 번째 십계명을 받기 위해서 시내산에 올라간 일이 있었습니다.
इसराइलियों ने मिस्र से बाहर निकलने के बाद लाल समुद्र पार किया। लाल समुद्र पार करने के बाद पचासवें दिन मूसा पहली बार दस आज्ञाओं को प्राप्त करने के लिए सीनै पर्वत पर चढ़ गया। जिस दिन उन्होंने पहली बार दस आज्ञाओं को प्राप्त किया, उस दिन को स्मरण करने के लिए परमेश्वर ने पिन्तेकुस्त के दिन को नियुक्त किया।
십계명을 받은 그 날을 기념하기 위해서 하나님께서는 오순절이라는 절기를 정했습니다.
पुराने नियम में वो सप्ताहों का पर्व था, लेकिन नए नियम में उसे पिन्तेकुस्त का दिन कहा जाता है।
구약의 이름은 칠절이었는데 신약에서는 날을 오순절이라고 이렇게 부르게 된 것이죠. 우리 사도행전 2장으로 넘어가서 오순절에 하나님께서
आइए हम प्रेरित अध्याय दो पर जाएं और देखें कि परमेश्वर ने पिन्तेकुस्त के दिन पर किस प्रकार के कार्य किए।
역사하심을 허락하셨는지 사도행전 2장 말씀 다 같이 한번 열어봅시다.
प्रेरित अध्याय दो आयत एक में लिखा है,
2장 1절의 말씀 보시면 오순절 날이 이르매 저희가 다 같이 한 곳에 모였더니, 자, 오순절은 바로 구약 명칭으로 보면 70절입니다.
प्रेरितों अध्याय दो आयत एक, जब पिन्तेकुस्त का दिन आया तो वे सब एक जगह इकट्ठे थे। पिन्तेकुस्त का दिन पुराने नियम में सप्ताहों के पर्व का दूसरा नाम है। जब पिन्तेकुस्त का दिन आया तो वे सब एक जगह इकट्ठे थे।
오순절 날이 이르매 저희가 다 같이 한 곳에 모였더니 홀연히 하늘로부터 급하고 강한 바람 같은 소리가 있어 저희 앉은 온 집에 가득하며 불에 혀같이 갈라지는 것이 저희에게 보여 각 사람에게 임하였더니 저희가 다 성령의 충만함을 받고 성령이 말하게 하심에 따라 다른 방언으로 말하기를 시작하더라 하였습니다.
एकाएक आकाश से बड़ी आंधी किसी सनसनाहट का शब्द हुआ और उससे सारा घर जहां वे बैठे थे गूंज गया और उन्हें आग की सी जीभें फटकती हुई दिखाई दी और उनमें से हर एक पर आ ठहरी। वे सब पवित्र आत्मा से भर गए और जिस प्रकार आत्मा ने उन्हें बोलने की सामर्थ्य दी वे अन्य अन्य भाषा बोलने लगे।
오순절에 기름기 성령의 성령을 받고 이제 성령의 지도하심에 따라서 각각 여러 나라의 그 언어로서 그리스도 예수에 대한 그 복음을 전파하고 있는 그런 장면이 되겠습니다.
पिन्तेकुस्त के दिन पर पहली वर्षा का पवित्र आत्मा पाकर उन्होंने पवित्र आत्मा के मार्गदर्शन के मुताबिक दूसरी भाषाओं में यीशु मसीह के सुसमाचार की घोषणा की।
2000년 전 바로 오늘 이 시각에 또 우리 하나님께서 허락해 주신 사건이죠.
यह कार्य 2000 वर्ष पहले आज ही के दिन परमेश्वर की सामर्थ्य से पूरा हुआ। आइए हम आगे वचन पांच देखें।
5절에 계속합니다. 그때에 경건한 유대인들이 천하 각국으로부터 와서 예루살렘에 우거하더니
आकाश के नीचे की हर एक जाति में से भक्ति यहूदी यरूशलेम में रह रहे थे।
जब यह शब्द हुआ तो भीड़ लग गई और लोग घबरा गए, क्योंकि हर एक को यही सुनाई देता था कि ये मेरी ही भाषा में बोल रहे हैं।
이 소리가 나매 큰 무리가 모여 각각 자기의 방언으로 저자들의 말하는 것을 듣고 소동하여 다 놀라 이르되 이르되 보라 이 말하는 사람이 다 갈릴리 사람이 아니냐.
वे सब चकित और अचंभित होकर कहने लगे, देखो ये जो बोल रहे हैं क्या ये सब गलीली नहीं?
우리가 우리 각 사람의 나라의 방언을 듣게 된 것이 어찌니까?
तो फिर क्यों हम में से हर एक अपनी अपनी जन्मभूमि की भाषा सुनता है? हम जो पार्थी और मेदी और एलामी और मेसोपोटामिया और यहूदिया और कप्पदूकिया और पिंतुस और आशिया और फ्रुगिया और पिंफुलिया और मिस्र और लीबिया देश जो कुरेने के आसपास है, इन सब देशों के रहने वाले और रोमी प्रवासी अर्थात यहूदी और यहूदी मत धारण करने वाले क्रेती और अराबी भी है।
우리는 바대인과 메대인과 엘람인과 메소보타미아 유대와 가바도기아 본도 아시아 브루기아 밤빌리아 애굽과 및 구레네에 가까운 리비아 여러 지방에 사는 사람들과 로마로 이주한 곧 유대인과 유대교에 들어온 사람들 그레데인과 아라비아인들이라. 우리가 다 우리의 각 방언으로 하나님의 큰 일을 말함을 듣는도다 하고 다 놀라며 어이없하여 서로 가로되 이 어찌 일이냐 하며 또 어떤 이들은 조롱하여 가로되 저희가 술에 취하였다 하고 14절의 말씀 보시면 베드로가 열한 사람과 같이 서서 소리를 높여 가로되 유대인들과 예루살렘에 사는 모든 사람들아 이 일을 너희로 알게 할 것이니 내 말에 귀를 기울이라.
परंतु अपनी अपनी भाषा में उनसे परमेश्वर के बड़े बड़े कामों की चर्चा सुनते हैं। और वे सब चकित हुए और घबराकर एक दूसरे से कहने लगे, ये क्या हो रहा है? परंतु दूसरों ने ठट्ठा करके कहा, वे तो नई मदिरा के नशे में चूर है। वचन चौदह देखें। तब पतरस उन ग्यारहों के साथ खड़ा हुआ और ऊँचे शब्द से कहने लगा, हे यहूदियों और हे यरूशलेम के सब रहने वालों, ये जान लो और कान लगाकर मेरी बातें सुनो।
이제 오순절 이른비 성령을 받고 제일 먼저 일어났던 역사가 바로 전도 역사였습니다.
पहला कार्य जो पिन्तेकुस्त के दिन पहली वर्षा का पवित्र आत्मा प्राप्त होने के बाद किया गया, वो प्रचार का कार्य था।
예, 베드로의 이와 같은 전도와 더불어서 복음이 여러 나라에 전파되는 그런 은혜롭고 놀라운 그 역사의 시작점이 오순절 이른비 성령으로부터 이루어졌다고 볼 수 있습니다.
पतरस ने साहस के साथ प्रचार किया और बहुत से देशों में सुसमाचार प्रचार किया गया। इस तरह के आश्चर्यजनक और महान कार्य की शुरुआत पहली वर्षा के पवित्र आत्मा से हुई, जो पिन्तेकुस्त के दिन पर उंडेला गया था।
그럼 오순절 이른비 성령을 받기까지 교회는 어떤 그 일이 그 전에 있게 됐냐 하면 예수께서 십자가에 못 박히시고 또 고난당하시는 그런 일을 모든 성도들이 눈으로 목격했습니다.
पिन्तेकुस्त के दिन पर पहली वर्षा का पवित्र आत्मा पाने से पहले चर्च के साथ क्या हुआ था? यीशु को सताया गया और क्रूस पर चढ़ाया गया था। सब संतों ने वो सब खुद अपनी आंखों से देखा था।
그 이스라엘 나라의 이슈가 된 사건이 십자가에 운명한 사건입니다.
इसराइल में एक बड़ा मामला सामने आया था। यीशु क्रूस पर मर गए थे। ये एक बहुत बड़ी घटना थी।
그럼 교회는 참사가 의해서 굉장히 비탄에 빠져 있었습니다.
इससे प्रथम चर्च के सदस्य बड़े शोक में डूब गए। प्रभु जिन पर वे उद्धारकर्ता के रूप में विश्वास करते थे, उन्हें बहुत आसानी से रोमन सैनिकों के द्वारा पकड़ा गया था, ठट्ठों में उड़ाया गया था, सताया गया था
자신들이 구주로 믿었던 예수님께서 로마 군대들에게 쉽게 이렇게 구박당하시고 맡기시고 당하시고
और क्रूस पर चढ़ाया गया था।
운명하시는 사건을 바라봤을 때 전부 그 사건에 있어서
इन सब चीजों को देखकर उनका विश्वास बहुत कमजोर पड़ गया था।
힘을 잃게 되고 고통스러워하고 보리떡 다섯과 물고기 두 마리로 오천 명을 먹이셨던 사랑하신
वे सभी सर्वशक्तिमान प्रभु की शक्ति को भूल गए, जिन्होंने पांच रोटियां और दो मछलियों से पांच हजार लोगों को खिलाया था।
모두가 잊어버렸습니다.
इस स्थिति में चर्च अत्यंत गहरे दुख में डूब गया, लेकिन तीन दिनों में परमेश्वर ने सब कुछ बदल दिया, है ना?
이런 어떤 것 사건과 역사 속에 교회는 굉장히 비탄에 빠져 있었습니다만 그러나 사흘 만에 모든 역사를 하나님께서 반전시켜 주셨습니다.
जब यीशु मरे हुओं में से जी उठे, तब निराशा की गिरफ्त में पड़े चर्च के साथ क्या हुआ?
부활이라는 큰 사건으로 말미암아서 비탄에 빠졌던 교회가 어떻게 되었습니까?
उन्होंने परमेश्वर के आश्चर्यजनक और अद्भुत चमत्कार का अनुभव किया और परमेश्वर के पुनरुत्थान की महान शक्ति के द्वारा उनका यह विश्वास पक्का हो गया कि हमारे परमेश्वर सच्चे परमेश्वर है जो मृत्यु और जीवन पर शासन करते हैं।
굉장하고 놀라운 어떤 기적을 또 체험하게 되었고 죽음과 생명을 주관하시는 참 하나님이시다는 사실을 부활의 어떤 그 권능 속에 다시금 부활하신 후 40일 만에 하늘로 승천하시는 놀라운 광경을 그들 눈앞에 이렇게 보여주시면서 그들에게 말하였습니다.
पुनरुत्थान के 40 दिन बाद यीशु ने उनके सामने खुद को स्वर्ग में उठा लिए जाते हुए दिखाया और उनसे कहा,
사마리아 끝까지 이 복음을 모든 민족들에게 다 전하라.
समारिया और पृथ्वी की छोर तक जाओ और सब जातियों में सुसमाचार का प्रचार करो।
너희가 보았던 그 모든 일들을 너희로 전하라.
जो तुमने अपनी आंखों से देख लिए हैं उन सब का प्रचार करो।
너희는 나를 증거하는 증인들이다.
तुम मेरे गवाह हो। यह निर्देश देते हुए यीशु उनकी आंखों के सामने स्वर्ग चले गए।
그리스도 예수는 말씀을 주시면서 그들이 보는 데서 올리우십니다. 자, 이 사건까지 되니까 성도들은 더 큰 믿음을
जब संतों ने इन चीजों को देखा तब उन्हें और अधिक बड़ा विश्वास प्राप्त हुआ।
십자가에 운명하실 때만 하더라도 모두가 비탄에 빠지고 괴로워하고 힘을 잃는가 했는데 3일 만에 부활하심으로 말미암아 모든 제자들에게 자신의 살아나심을 증거하시고 보이시다가 40일째 또 승천에 올리셨습니다.
जब क्रूस पर यीशु की मृत्यु हुई थी तब वे सब घबराए हुए थे, लेकिन तीसरे दिन उनका पुनरुत्थान हुआ और वे अपने सभी चेलों के सामने ये सबूत देते हुए प्रकट हुए कि वो जीवित है। और फिर चालीसवें दिन वो जैतून के पहाड़ पर स्वर्ग में ऊपर उठा लिए गए।
승천하시는 그 광경을 온 모든 그 예수를 믿었던 성도들이 바라보았을 때 그 광경 또한 얼마나 또 놀라운 광경이었습니까?
यीशु पर विश्वास करने वालों ने यीशु को स्वर्ग जाते हुए देखा। उन्हें ये कितना अद्भुत लगा होगा।
우리도 이제 점차 그리스도와 함께 이와 같이 변화를 입고 성천할 수 있다는 성천의 그런 소망까지도 갖게 된 대사건이었습니다.
हम भी भविष्य में मसीह की तरह बदल सकेंगे और स्वर्ग जा सकेंगे। स्वर्गारोहण की ऐसी जीवित आशा वे कर सकते थे। यीशु के पुनरुत्थान के द्वारा चर्च और अधिक दुखी नहीं रहा, बल्कि वे और अधिक आशा, ऊर्जा और विश्वास रखने लगे।
부활로 말미암아서 교회가 땅에서 오히려 더 희망적인 어떤 에너지를 갖게 되었고 믿음을 갖게 되었고 함께 성천까지 바라보게 되니까 야 진짜 참 우리가 믿는 없는 하나님이시다.
जब उन्होंने यीशु को स्वर्ग जाते हुए देखा तो उन्होंने आश्चर्य प्रकट करते हुए कहा, वाह, प्रभु सच में सच्चे परमेश्वर है, वाह, सर्वशक्तिमान परमेश्वर है।
전지전능하신 하나님이시다. 거기서 다시 한번 더 큰 깨달음과 믿음을 얻게 되는데 그 또 열심히 열흘 동안 기도하고 난 뒤에 오늘날 이와 같은 성령의 어떤 축복이 또 임하게 되었습니다.
वे और भी अधिक एहसास और बड़ा विश्वास रख पाए। उसके बाद उन्होंने दस दिनों तक बड़ी लगन से प्रार्थना की और पिन्तेकुस्त के दिन पर उन पर पवित्र आत्मा उतर आया। उन्हें थोड़े समय के लिए कठिनाइयां थी, लेकिन एक एक करके परमेश्वर की सभी आशीषें और उपहार जारी होते रहे, जैसे कि पुनरुत्थान, स्वर्गारोहण और पहली वर्षा का पवित्र आत्मा।
어려움은 잠깐이었고 계속 이어주시는 하나님의 축복의 선물들이 연속적으로 이루어졌습니다. 부활에다가 승천에다가 또 성령 부어주시는 역사에다가 말이죠.
इस पर प्रथम चर्च बहुत ही प्रोत्साहित हुआ और सभी संत यीशु के गवाहों के रूप में अपने कर्तव्यों को पूरा करने लगे।
더 큰 예수님을 증인들로서의 그 소임에 모두가 또 나서게 된 것입니다. 그래서 11조 오순절일에 이 성령을 받고 베드로의 전도에서부터 시작해서 그의 소명이 회개하는 놀라운 그 역사를 계속해서 날마다 하나님께서 믿는 자들의 수를 증가시키시는 그런 은혜를 이제 초대교회 모든 성도들이 맛볼 수 있는 그런 기쁨을 얻게 된 사건이 바로 오순절 역사였다고 볼 수 예, 2장 14절 말씀 계속 보도록 합니다.
क्योंकि उन्होंने पिन्तेकुस्त के दिन पर पहली वर्षा का पवित्र आत्मा प्राप्त किया, पतरस के प्रचार से शुरू करके दिन प्रतिदिन परमेश्वर का अद्भुत कार्य प्रकट होता रहा। एक दिन में तीन हजार लोगों ने अपना मन फिराया और परमेश्वर पर विश्वास करने वालों की संख्या बढ़ती गई। पिन्तेकुस्त का दिन वो दिन था जब प्रथम चर्च के सभी सदस्य ऐसे प्रचुर आनंद का अनुभव कर सकें। आइए हम अध्याय दो वचन चौदह के साथ जारी रखें।
베드로가 열한 사도와 같이 서서 소리를 높여서 이르되 유대인들과 예루살렘에 사는 모든 사람들아 이 일을 너희로 알게 할 것이니 내 말에 귀를 기울이라.
तब पतरस उन ग्यारहों के साथ खड़ा हुआ और ऊँचे शब्द से कहने लगा, हे यहूदियों और हे यरूशलेम के सब रहने वालों, यह जान लो और कान लगाकर मेरी बातें सुनो। जैसे तुम समझ रहे हो ये नशे में नहीं है, क्योंकि अभी तो पहर ही दिन चढ़ा है।
때가 제3시니 제3시라고 한다면 요즘 시각으로 9시가 되겠습니다. 예, 성경에 3시, 1시라는 것은 전부 어, 여기서 6시간을 더하면 본래 시간법에 같다고 있습니다.
एक पहर तीन घंटे का होता है। डब्ल्यूबीटीसी संस्करण में इसे सुबह के नौ बजे कहा गया है। यदि आप यहूदी समय में छह घंटे जोड़ें तो आपको आज का समय मिलेगा, परंतु ये वो बात है जो योएल भविष्यवक्ता के द्वारा कही गई थी।
때가 제3시니 너희 생각과 같이 이 사람들이 취한 것이 아니라 이는 곧 선지자 요엘로 말씀하신 것이 일러서되 하나님이 가라사대 말세에 내가 내 영으로 모든 것에게 부어주리니 너희의 자녀들은 예언할 것이요 너희의 청년들은 환상을 보고 너희의 늙은이들은 꿈을 꾸리라.
परमेश्वर कहता है कि अंत के दिनों में ऐसा होगा कि मैं अपना आत्मा सब मनुष्यों पर उंडेलूँगा और तुम्हारे बेटे और तुम्हारी बेटियाँ भविष्यवाणी करेंगी और तुम्हारे जवान दर्शन देखेंगे और तुम्हारे पुण्य स्वप्न देखेंगे। वरन मैं अपने दासों और अपनी दासियों पर भी उन दिनों में अपने आत्मा में से उंडेलूँगा और वे भविष्यवाणी करेंगे।
그때에 내가 내 영으로 내 종들과 내 종들에게 부어주리니 저희가 예언할 것이요 또 내가 위로 하늘에서는 기사와 아래로 땅에서 신유를 베풀리니 곧 피와 불과 연기로다.
और मैं ऊपर आकाश में अद्भुत काम और नीचे धरती पर चिन्ह अर्थात लहू और आग और धुएँ का बादल दिखाऊँगा।
주의 크고 영화로운 날이 이르기 전에 해가 변하여 어두워지고 달이 변하여 피가 되리라.
प्रभु के महान और तेजस्वी दिन के आने से पहले सूर्य अंधेरा और चाँद लहू सा हो जाएगा और जो कोई प्रभु का नाम लेगा वो उद्धार पाएगा।
누구든지 주의 이름을 부르는 자는 구원을 얻으리라. 이제 예수의 이름을 부르는 사람들은 누구든지 구원을 받으리라 한 것은 성자 시대 때 오순절에 이루어진 사건이라.
पुत्र के युग में पिन्तेकुस्त के दिन पर चेलों ने पुकारा, जो कोई यीशु का नाम लेगा वो उद्धार पाएगा। आज के इस युग में जब हम पिन्तेकुस्त के दिन पर पिछली वर्षा का पवित्र आत्मा पाएँ, तो क्या हम सभी को जोर से यह पुकारना नहीं चाहिए?
이제 오늘날 이 시대 이 오순절을 통해서 예정비 성령을 받는 우리는 이 시대 엘로힘 하나님 아버지 안상홍님 새 예루살렘 하늘 어머니의 이름으로 구원을 받으라 이렇게 이제 외치는 우리가 되어야 되지 않겠습니까?
इस युग में पिता मसीह आन संग के नाम से और नई यरूशलेम स्वर्गीय माता के नाम से उद्धार पाओ। पिता के युग में नबियों ने पुकारा यहोवा के नाम से उद्धार पाओ।
성부 시대는 여호와 이름으로 구원을 받으라고 했고 성자 시대는 예수 이름으로 구원을 받으라고 했다면 이 마지막 성령 시대는 새 안상홍님 새 예루살렘 하늘 어머니의 영광의 이름으로 모든 인류들이여 구원을 받으시오 하고 외치는 우리가 되어야 되겠습니다.
पुत्र के युग में नबियों ने पुकारा यीशु के नाम से उद्धार पाओ। तब इस पवित्र आत्मा के युग में हमें पुकारना चाहिए, सभी मानव जाति नए नाम पिता अनसंग हो और नए यरूशलेम स्वर्गीय माता के महिमामय नाम से उद्धार प्राप्त करो।
자, 이런 가르침은 시대 여호와 하나님을 믿었던 유대인들과 바리새인들, 서기관들 그 사람들 종교인들에게 있어서는 참으로 이건 듣도 보도 못한 종교였습니다.
2000 वर्ष पहले यहूदियों, फरीसियों और व्यवस्थापकों जैसे लोगों ने जिन्होंने यहोवा परमेश्वर पर विश्वास किया, कभी ऐसी शिक्षा के बारे में नहीं सुना था। यह पूरी तरह से एक नया धर्म था जिसे उन्होंने न कभी देखा था और न ही कभी सुना था। आइए हम देखें कि उस समय क्या हुआ जब लोगों ने वो समाचार सुना जिसे पतरस और दूसरे ग्यारह चेलों ने बताया।
그런데 그날에 많은 사람들이 베드로와 가 전파하는 그 소식을 전해 듣고 어떤 역사를 이루었는지 38절에 가서 계속 보도록 합시다.
वचन अड़तीस,
베드로가 가로되 너희가 회개하여 각각 예수 그리스도의 이름으로 세례 즉 침례를 받고 죄 사함을 얻으라.
पतरस ने उनसे कहा, मन फिराओ और तुम में से हर एक अपने अपने पापों की क्षमा के लिए यीशु मसीह के नाम से बपतिस्मा ले, तो तुम पवित्र आत्मा का दान पाओगे।
그러면 성령을 선물로 받으리라.
이 약속은 너희와 너희 자녀와 모든 멀리 자라 곧 주 우리 하나님이 얼마든지 부르시는 자들에게 하실 것이라 하시고 또 여러 말로 확증하여 고치어 가로되 너희가 이 패역한 세대에서 구원을 받으라 하니 그 말을 받는 사람은 세례 즉시 자를 받음에 이날에 제자의 수가 삼천이나 더하더라.
क्योंकि यह प्रतिज्ञा तुम और तुम्हारी संतानों और उन सब दूर दूर के लोगों के लिए भी है जिनको प्रभु हमारा परमेश्वर अपने पास बुलाएगा। उसने बहुत और बातों से भी गवाही दे देकर समझाया कि अपने आप को इस टेढ़ी जाति से बचाओ। अतः जिन्होंने उसका वचन ग्रहण किया उन्होंने बपतिस्मा लिया और उसी दिन तीन हज़ार मनुष्यों के लगभग उनमें मिल गए। और वे प्रेरितों से शिक्षा पाने और संगति रखने और रोटी तोड़ने और प्रार्थना करने में लौलीन रहे।
저희가 사도의 가르침을 받아 새롭게 교제하며 떡을 떼며 기도하는 데 전혀 근심하라.
और सब लोगों पर भय छा गया और बहुत से अद्भुत काम और चिन्ह प्रेरितों के द्वारा प्रकट होते थे और सब विश्वास करने वाले इकट्ठा रहते थे और उनकी सब वस्तुएँ साझे में थी।
사람마다 두려워하는데 사도들로 인하여 기사와 표적이 많이 나타나고 믿는 사람이 다 함께해서 모든 물건을 서로 상용하고 또 재산과 소유를 각 사람의 필요를 따라 나눠주고 날마다 마음을 같이하여 성전에 모이는 힘쓰며 집에서 떡을 떼며 기쁨과 순결한 마음으로 음식을 먹고 하나님을 찬미하며 또 온 백성에게 칭송을 받아 주께서 구원받는 사람을 어떻게 했습니까?
वे अपनी अपनी संपत्ति और सामान बेच बेच कर जैसी जिसकी आवश्यकता होती थी बांट दिया करते थे। वे प्रतिदिन एक मन होकर मंदिर में इकट्ठे होते थे और घर घर रोटी तोड़ते हुए आनंद और मन की सिधाई से भोजन किया करते थे और परमेश्वर की स्तुति करते थे और सब लोग उनसे प्रसन्न थे। और जो उद्धार पाते थे उनको प्रभु ने क्या किया?
날마다 더하게 이와 같이 해 주셨더라 하고 했습니다.
प्रतिदिन उनमें मिला देता था।
지금 이제 오순절을 통해서 성령을 받고 우리가 해야 될 일이 있다고 한다면 하나님을 증거하는 증인이 되는 일입니다.
इसीलिए पिन्तेकुस्त के दिन पर पवित्र आत्मा पाकर जो काम हमें करना चाहिए वो परमेश्वर की गवाही देने वाले गवाह बनना है।
예. 그럼 오순절에는 예수를 증인의 역할을 했다면 오늘날 우리는 새 이름의 또 새 예루살렘의 증인으로서 그 역할과 소임을 다할 수 있는 우리가 되어야 되지 않겠습니까?
पिन्तेकुस्त के दिन जैसे प्रथम चर्च के संतों ने यीशु की गवाही देने का काम किया, वैसे ही आज हमें भी नए नाम और नए यरूशलेम की गवाही देने का अपना कर्तव्य पूरा करना चाहिए, है ना?
예, 우리 4장 1절로 말씀
आइए हम प्रेरितों अध्याय चार वचन एक देखें। जब वे लोगों से यह कह रहे थे तो याजक और मंदिर के सरदार और सदुकी उन पर चढ़ आए, क्योंकि वे बहुत क्रोधित हुए कि वे लोगों को सिखाते थे और यीशु का उदाहरण दे देकर मरे हुओं के जी उठने का प्रचार करते थे।
사도들이 백성에게 말할 때에 제사장들과 성전 맡은 자와 사두개인들이 이르러 백성을 가르침과 예수를 들어 죽은 자 가운데서 부활하는 가르침함을 싫어하여 저희를 잡아다 날이 저녁으로 주말까지 가두었으나 말씀을 듣는 사람 중에 믿는 자가 많아 남자의 수가 약 5천이나 되었더라 하고 했습니다.
उन्होंने उन्हें पकड़कर दूसरे दिन तक हवालात में रखा, क्योंकि संध्या हो गई थी। परंतु वचन के सुनने वालों में से बहुतों ने विश्वास किया और उनकी गिनती पाँच हज़ार पुरुषों के लगभग हो गई।
그 당시에 욕심으로 있었던 유대교에서 예수를 전하는 계속 방해하고 여러 가지 그 낭설을 벌이고 많은 얘기들을 했지만 사도들은 그들이 직접 봤던 예수님으로부터 직접 가르침을 받았던 이 모든 일들을 계속 전파하다 보니까 그 당시 유대교의 그 모든 모순과 타락된 그러한
उस समय निहित स्वार्थ वाला यहूदी धर्म यीशु मसीह के बारे में प्रचार करने में लगातार बाधा डालता था। भले ही यहूदियों ने यीशु के बारे में बुरी बातें कही और बहुत सी झूठी अफवाहें फैलाई, लेकिन प्रेरितों ने खुद को उसका प्रचार करने से नहीं रोका जो उन्होंने खुद देखा था और जो उन्होंने यीशु से सीधे सीखा था। उस समय जैसे ही यहूदी धर्म के अनेक अंतर्विरोधी बातें और भ्रष्टाचार से ठके हुए लोगों तक परमेश्वर के जीवन का तरोताजा सत्य फैलाया गया, एक दिन में तीन या पांच हज़ार लोगों ने विश्वास किया।
을 혐오하고 있었던 그러한 사람들에게서 하나님의 어떤 생명의 신선한 진리가 전파되니까 하루에 3천 명, 5천 명 이상도 계속 참으로 참 놀라운 숫자입니다.
यह सच में बहुत गजब की संख्या है, है ना?
마가의 다락방에서 기도할 때 모였던 성도가 120명밖에 되지 않았습니다.
जब संतों ने मरकुस की अटारी में इकट्ठे होकर प्रार्थना की, तब उनकी संख्या सिर्फ 120 थी, लेकिन उसके बाद विश्वासियों की संख्या अत्यंत तेज गति से बढ़ती गई, क्योंकि परमेश्वर ने और अधिक विश्वासियों को खोजने के लिए मार्ग खोल दिया।
그 이후에는 하나님께서 빠른 속도로 하나님을 믿는 더 많이 찾아낼 길을 열어주셨습니다.
उन्होंने यीशु की गवाही दी, यीशु मसीह है, यीशु परमेश्वर है।
그리고 예수님에 대해서 예수는 그리스도, 예수는 하나님, 비록 육체의 옷을 입고 이 땅에 오셨습니다.
भले ही वो पृथ्वी पर शरीर में आए, लेकिन वो सृष्टिकर्ता परमेश्वर है, जिन्होंने आकाश और पृथ्वी को बनाया।
그가 만물을 지으신 창조주 하나님.
जब उन्होंने निडरता से यह प्रचार किया, तब 3,000 या 5,000 लोगों ने अपने पापों का पश्चाताप किया।
이것을 한 용기와 전파했을 때 3천 명, 5천 명의 역사가 일어났다. 이 시대에도 우리가 성령 시대에 하나님이신 그리스도 안상 새 예루살렘 하늘 어머니를 이렇게 또 증거하는 증인이 되었을 때 하루에 3천 명, 5천 명보다도 7배나 더 놀라운 역사가 뒤따를 수 있다는 것을 절대적으로 믿는 믿음을 우리가 가져야 되겠습니다.
इस युग में भी जब हम पवित्र आत्मा के युग में परमेश्वर यानी मसीह आन सांग होंग और नई यरूशलेम स्वर्गीय माता की गवाही देने वाले गवाह बनते हैं, तो एक दिन में 3,000 या 5,000 से 7 गुना अधिक लोग अपने पापों का पश्चाताप करेंगे। आइए हम संपूर्ण विश्वास करें कि इस युग में ऐसा अद्भुत कार्य होगा।
계속해서 17절로 말씀을 이어가도록 합시다.
आइए हम वचन 17 के साथ जारी रखें।
이것이 인간에 더 퍼지지 못하게 저희를 위협하자.
परंतु इसीलिए कि ये बात लोगों में और अधिक फैल न जाए, हम उन्हें धमकाएं। अब हमारा चर्च ऑफ गॉड पूरी दुनिया में फैलता जा रहा है और बहुत से लोग सत्य में आ रहे हैं।
우리 하나님의 교회가 전 세계로 계속 전파가 되고 많은 믿음의 가족들이 진리 안에 들어오게 되니까 마귀는 벌써 이단이라는 오명을 씌워서 사람들로 하여금 그 혐오성
तब शैतान लोगों को यह सोचने के लिए उकसाता है, ओ हमें बस देखते नहीं रहना चाहिए, हमें उस चर्च को विधर्मी का कलंक लगाकर और लोगों को उससे घृणा करवाकर उन्हें उस चर्च में प्रवेश करने से रोकना चाहिए।
못 들어가게 그렇게 막아보자. 초대교회 당시에도 똑같은 어떤 방법을 가지고
प्रथम चर्च के दिनों में भी उसी तरीके से शैतान ने मसीह की महिमा की ज्योति को चमकने से रोकने की कोशिश की।
그리스도의 어떤 그 영광의 광채를 빛나지 못하도록 가리게 하기 위한 그런 이제 노력을 계속했습니다.
आइए हम वचन 17 देखें।
17절입니다. 이것이 민간에 더 퍼지지 못하게 저희를 위협하여 이후에는 이 이름으로 아무 사람에게도 말하지 말게 하자 하고 그들을 불러 경고하여 도무지 예수의 이름으로 말하지도 말고 가르치지도 말라 하니 베드로와 요한이 대답하여 가로되 하나님 앞에서 너희 말 듣는 것이 하나님 말씀 듣는 것보다 옳은가 하였습니다.
परंतु इसलिए कि यह बात लोगों में और अधिक फैल न जाए, हम उन्हें धमकाएं कि वे इस नाम से फिर किसी मनुष्य से बातें न करें। तब उन्हें बुलाया और चेतावनी देकर यह कहा, यीशु के नाम से कुछ भी न बोलना और न सिखाना। परंतु पतरस और यूहन्ना ने उनको उत्तर दिया, तुम ही न्याय करो, क्या यह परमेश्वर के निकट भला है कि हम परमेश्वर की बात से बढ़कर तुम्हारी बात माने?
하나님은 사마리아 땅끝까지 내 증인이 되라고 하셨고 이 생명의 소식을 다 전파하라고 하셨는데 너희는 그의 이름으로 말하지도 말고 가르치지도 말라고 이렇게 듣고 있는데 하나님 앞에서 너희 말 듣는 것이 옳은지 하나님 말씀 듣는 것이 옳은지 한번 판단해보라 하고 했습니다.
उन्होंने बताया, परमेश्वर ने कहा, समारिया और पृथ्वी की छोर तक मेरे गवाह बनो और जीवन के सत्य का प्रचार करो। लेकिन तुम कहते हो उनके नाम से कुछ भी न बोलना और न सिखाना। तुम ही बताओ, क्या परमेश्वर के सामने हमारे लिए यह उचित होगा कि परमेश्वर की न सुनकर हम तुम्हारी बातें सुने? आइए हम वचन 32 पर जाएं।
32절로 말씀을 하겠습니다. 믿는 무리가 한 마음과 한 뜻이 되어 모든 물건을 통용하고 재물을 조금이라도 제 것이라 하는 이가 하나도 없고 사도들이 큰 권능으로 주 예수의 부활을 증거하니 무리가 큰 은혜를 그 중에 빈곤한 사람이 없으니 이는 밭과 집이 있는 자는 팔아 그 판 것의 값을 가져다가 사도들의 발 앞에 두매 각 사람이 필요를 따라 나눠주더라 했습니다.
विश्वास करने वालों की मंडली एक चित्त और एक मन की थी, यहां तक कि कोई भी अपनी संपत्ति अपनी नहीं कहता था, परंतु सब कुछ साझे में था। प्रेरित बड़ी सामर्थ्य से प्रभु यीशु के जी उठने की गवाही देते रहे और उन सब पर बड़ा अनुग्रह था। उनमें कोई भी दरिद्री न था, क्योंकि जिनके पास भूमि या घर थे वे उनको बेच बेच कर बिकी हुई वस्तुओं का दाम लेते और उसे प्रेरितों के पांव पर रखते थे और जैसी जिसे आवश्यकता होती थी उसके अनुसार हर एक को बांट दिया करते थे।
자, 이렇게 해서 초대교회의 복음이 계속해서 끊임없이 전파되는 그러한 가운데 있었는데 이렇게 매일같이 하나님을 믿는 날마다 증가되고 있으니까 이제 그 후대들이 굉장히 참 혼란스러웠고 고통스러웠습니다.
इस तरह प्रथम चर्च का सुसमाचार लगातार फैलता रहा और परमेश्वर पर विश्वास करने वाले लोगों की संख्या दिन प्रतिदिन बढ़ती गई। इस पर यहूदी जो यहूदी धर्म में थे बहुत ही उलझन में पड़े और परेशान थे।
그래서 사도들을 전도를 못하게 목회를 또 여러 가지 일을 했습니다.
इसलिए उन्होंने प्रेरितों को प्रचार करने से रोकने के लिए बहुत से षड्यंत्र रचे और उन्हें जेल खाने में डाला, लेकिन जितनी कठोरता से उन्हें सताया गया उतना अधिक सुसमाचार फैलता गया।
그럴수록 복음은 더 잘 전파됩니다.
आइए हम प्रेरितों पांच का अट्ठाईस देखें।
5장 28절의 말씀 보시면 가로되 우리가 이 이름으로 사람을 가르치지 말라고 은금하였으니 너희가 너희 도를 예루살렘에 가득하게 하여 이 사람의 피를 우리에게 돌리고자 함이로다.
क्या हमने तुम्हें चिताकर आज्ञा न दी थी कि तुम इस नाम से उपदेश न करना? तो भी देखो तुमने सारे यरूशलेम को अपने उपदेश से भर दिया है और उस व्यक्ति का लहू हमारी गर्दन पर लाना चाहते हो। वचन उनतीस। तब पतरस और अन्य प्रेरितों ने उत्तर दिया, मनुष्य की आज्ञा से बढ़कर परमेश्वर की आज्ञा का पालन करना ही हमारा कर्तव्य है।
29절의 말씀 보시면 베드로와 사도들이 대답하여 가로되 사람보다 하나님을 순종하는 것이 마땅하니라.
हमारे बाप दादों के परमेश्वर ने यीशु को जिलाया, जिसे तुमने क्रूस पर लटकाकर मार डाला था, उसी को परमेश्वर ने प्रभु और उद्धारकर्ता ठहराकर अपने दाहिने हाथ पर उच्च कर दिया कि वह इस्राएलियों को मन फिराव की शक्ति और पापों की क्षमा प्रदान करे।
너희가 나라에 가라사댄 예수를 우리 조상의 하나님이 살리시고 이 사람도 회개케 하시고 죄사함을 얻게 하시고 그를 오른손으로 높이사 영겁과 구주로 삼으셨느니라. 우리는 이 일의 증인이요 하나님이 자기를 순종하는 사람들에게 주신 성령도 그러하니라 하더라.
हम इन बातों के गवाह हैं और वैसे ही पवित्र आत्मा भी जिसे परमेश्वर ने उन्हें दिया है, जो उसकी आज्ञा मानते हैं। ये सुनकर वे जल गए और उन्हें मार डालना चाहा।
저희가 듣고 큰 노하여 사도들을 없게 하고자 할 때 사도들에게 어떤 위협을 가하고 결국은 이제 사도들의 어떤 목숨까지도 해하고자 이렇게 할 때 바리새인 가말리엘은 교법사로 모든 백성에게 존경받는 자라 공회 중에 일어나 명하여 사도들을 잠깐 밖에 나가게 하고 말하되 이스라엘 사람들아 너희가 이 사람들에 대하여 어떻게 하려는 것을 조심하라.
उन्होंने प्रेरितों को धमकाया और उन्हें मार डालने की भी कोशिश की, परंतु गमलीएल नामक एक फरीसी ने, जो व्यवस्थापक और सब लोगों में माननीय था, न्यायालय में खड़े होकर प्रेरितों को थोड़ी देर के लिए बाहर कर देने की आज्ञा दी। तब उसने कहा, हे इस्राएलियों, तुम जो कुछ इन मनुष्यों से करना चाहते हो सोच समझ के करना, क्योंकि इन दिनों से पहले थियूदास यह कहते हुए उठा कि मैं भी कुछ हूं, और कोई 400 मनुष्य उसके साथ हो लिए, परंतु वो मर गया और जितने लोग उसे मानते थे वे सब तितर बितर हुए और मिट गए।
이전에 유다가 일어나 스스로 자랑하되 사람이 약 400이나 되거늘 쫓아 죽임을 당함에 쫓던 사람은 다 흩어져 없어졌고 추후 호적할 때에 갈릴리 유다가 일어나 백성을 껴 쫓게 하다가 그도 망한즉 쫓던 사람이 다 흩어졌느니라.
उसके बाद नाम लिखाई के दिनों में यहूदा गलीली उठा और कुछ लोग अपनी ओर कर लिए, वो भी नष्ट हो गया, और जितने लोग उसे मानते थे सब तितर बितर हो गए।
이제 내가 너희에게 말하노니 이 사람들을 상관 말고 떨어두라.
इसलिए अब मैं तुमसे कहता हूं, इन मनुष्यों से दूर ही रहो और इनसे कुछ काम न रखना, क्योंकि यदि यह धर्म या काम मनुष्यों की ओर से हो तब तो मिट जाएगा, परंतु यदि परमेश्वर की ओर से है तो तुम उन्हें क्या कदापि मिटा न सकोगे, कहीं ऐसा न हो कि तुम परमेश्वर से भी लड़ने वाले ठहरो।
이 사상과 이 소명이 사람에게로서 났으면 무너질 것이요 하나님에게로서 났으면 너희가 결코 어떻게 한다고요? 무너뜨릴 수 없겠고 도리어 하나님을 대적하는 자가 될까 하노라 하니 저희가 옳게 여겨 사도들을 불러들여 채찍질하고 예수의 이름으로 말하는 것을 금하고 말고 사도들은 그 일을 인지하여 핍박받는 일에 합당한 자로 여기심을 기뻐하면서 공회 앞에 떠나니라.
तब उन्होंने उसकी बात मान ली और प्रेरितों को बुलाकर पिटवाया और यह आदेश देकर छोड़ दिया कि यीशु के नाम से फिर कोई बात न करना। वे इस बात से आनंदित होकर महासभा के सामने से चले गए कि हम उसके नाम के लिए अपमानित होने के योग्य तो ठहरे।
저희가 날마다 성전에 있든지 집에 있든지 예수는 그리스도라 가르치기와 전도하기를 어떻게 했다고 했습니까?
वे प्रतिदिन मंदिर में और घर घर में उपदेश करने और किस बात का, इस बात का सुसमाचार सुनाने से कि यीशु ही मसीह है, न रुके।
예. 이게 이제 오순절
यही पिन्तेकुस्त के दिन पर उंडेले गए पवित्र आत्मा की शक्ति थी। दिन प्रतिदिन वे यत्न से प्रार्थना और प्रचार करते रहे।
날마다 이렇게 열심히 기도하고 전도하면서 예수는 그리스도다 하나님이시다.
यीशु ही मसीह है, वो परमेश्वर है। उद्धार पाने और स्वर्ग के राज्य में प्रवेश करने के लिए आपको यीशु पर विश्वास करना चाहिए।
그 예수를 믿어야 당신들이 구원받을 수 있고 천국에 갈 수 있다. 이런 이제 그 소식을 계속해서 많은 그 이스라엘 사람들에게 전파하면서
यह समाचार वे लगातार इस्राएलियों में सभी लोगों तक फैलाते रहे। तब आज हमें क्या करना चाहिए? पिन्तेकुस्त के दिन पर कृपया हमें दीजिए, हमें दीजिए, बस यह कहते हुए पवित्र आत्मा नहीं मांगना चाहिए।
그럼 오늘날 우리는 어떻게 해야 됩니까? 오순절 성령을 주십시오 주십시오 할 것이 아니라 성령을 하신 이유는 사마리아와 땅끝까지 다들 전하는 뭐가 되라고요?
परमेश्वर हमें पवित्र आत्मा इसीलिए देते हैं कि हम समारिया और पृथ्वी की छोर तक उनके गवाह बने।
증인이 되라고 성령을 하나님의 어떤 성령의 능력을 부여하시는 것인데 능력을 받고 가만히 있으면 이 능력이 어떻게 되겠습니까?
प्रचार करने के लिए परमेश्वर पवित्र आत्मा की शक्ति हम पर उंडेलते हैं, है ना? क्या होगा यदि हम पवित्र आत्मा पाने के बाद चुपचाप रहे?
소멸되는 결과도 될 것이고 한 달란트를 땅 속에 감추는 그와 같은 결과밖에 나오지 않습니다.
आखिरकार वो बुझ जाएगा। ये मिट्टी में एक तोड़ा छिपाने जैसा ही है।
초대교회 당시에도 하나님을 믿는다고 했던 사람들의 핍박이
प्रथम चर्च के दिनों में जो परमेश्वर पर विश्वास करने का दावा करते थे, उन बहुत लोगों की ओर से ज्यादा बाधाएं होती थी।
그들이 막으려는 역사가 있었지만 인간의 어떤 물리적인 방법이나 인간의 간교한 계획이나 계략을 가지고도 결단코 이걸 중지시킬 수가 없다고 했습니다.
भले ही उन्होंने बाधा डालने की कोशिश की, लेकिन परमेश्वर के कार्य को कोई भी मनुष्य का तरीका, षड्यंत्र या योजना नहीं रोक सकती थी।
그래서 가말리엘이라는 사람은 가만히 내버려 이 사상과 인간의 사상을 막아지 못해서 그냥 깨지고 무너져 버리는
गमलीएल नामक एक फरीसी ने कहा, उनसे कुछ काम न रखो, क्योंकि यदि यह धर्म या काम मनुष्यों की ओर से हो तब अपने आप मिट जाएगा, परंतु यदि परमेश्वर की ओर से है तो तुम उन्हें मिटा न सकोगे।
하나님에게서 온 것이라 이건 절대 깨어질 수가 없고
चाहे तुम कितनी ही ज्यादा बाधाएं या धमकियां क्यों न दो, या कितनी बड़ी शक्ति का उपयोग क्यों न करो, लेकिन तुम उन्हें बिल्कुल मिटा न सकोगे।
수많은 방해와 수많은 위협, 수많은 권력을 동원하더라도 이건 절대 깨어질 수가 없다 말이에요. 그래서 저희가 날마다 성전에 있든지 집에 있든지 예수를 그리스도라
बाइबल कहती है, वे प्रतिदिन मंदिर में और घर-घर में उपदेश करने और इस बात का सुसमाचार सुनाने से कि यीशु ही मसीह है, न रुके।
또 전도하는 일에 쉬지 아니하고 계속 진행했더라고 했습니다. 여러분, 우리에게 70억
भाई और बहनों, परमेश्वर ने हमें 7 अरब लोगों को प्रचार करने का मिशन सौंपा है।
이제 아시아도 아프리카도 오세아니아, 유럽, 북미 남미, 북중국, 남중국, 북인도, 남인도, 러시아도 브라질도 전 세계 교회들이 조금들이 하나님께서 또 복음의 어떤 중추기를 또 천국 할 영적 곳간으로
एशिया, अफ्रीका, ओशियानिया, यूरोप, उत्तर अमेरिका, दक्षिण अमेरिका, उत्तर चीन, दक्षिण चीन, उत्तर भारत, दक्षिण भारत, रूस और ब्राजील में, दुनिया भर में परमेश्वर एक एक करके चर्च स्थापित कर रहे हैं। परमेश्वर ने सुसमाचार के मुख्य केंद्र के रूप में पूरी दुनिया में बहुत से चर्च प्रदान किए हैं, ताकि हम अच्छे फलों को आत्मिक खलिहान में इकट्ठा कर सकें।
교회들을 하나님 주셨습니다. 이제 지역 지역 교회들이 차츰차츰 일어나서 아프리카는 오세아니아는 오세아니아에서, 유럽은 유럽에서, 또 우리 성남은 성남 지역, 성남이 인구 밀도가 높다 보니까 우리 시온이 많이 밀집되어
अब सभी स्थानीय चर्चों को जाग उठना चाहिए। अफ्रीका के चर्च अफ्रीकी लोगों को, ओशियानिया के चर्च ओशियानी लोगों को, यूरोप के चर्च यूरोपीय वासियों को, और हम सोंगनाम शहर वासियों को प्रचार करें। सोंगनाम अधिक आबादी वाला शहर है और इसीलिए हमारे पास बहुत से सियोन है। यदि हर सियोन थोड़ा और अधिक यत्न से काम करे तो यहाँ का मिशन जल्द ही पूरा होगा।
시온에서 이건 금세 끝이 납니다.
यदि संगनाम में अपना मिशन समाप्त करे तो कोरिया में मिशन समाप्त होगा और आगे एशिया में भी।
성남이 끝이 나고 대한민국이 끝이 나고 더 나아가서 아시아가 끝이 나고 끝이 나면 또 우리가 또 도우러
यदि हम पूरे एशिया में मिशन समाप्त करें तो हमें दूसरे महाद्वीप में जाना चाहिए। यदि अफ्रीका को मदद की जरूरत है तो अफ्रीका चलें, यदि यूरोप को मदद चाहिए तो यूरोप चलें, यदि उत्तर अमेरिका को मदद चाहिए तो वहां जाएंगे।
아프리카가 필요하면 아프리카, 유럽이 필요하면 유럽, 북미가 필요하면 북미. 하나님께서 이 마지막 백성들에게 사마리아와 땅끝까지 내 증인이 되라.
परमेश्वर ने अपने आखिरी लोगों से कहा, समारिया और पृथ्वी की छोर तक मेरे गवाह बनो, जाओ और सब जातियों के लोगों को चेला बनाओ।
가서 민족을 제자를 삼으라. 교수도 제자를 삼고
आइए हम प्रोफेसरों, डॉक्टरों और उच्च पद पर बैठे सरकारी अधिकारियों को भी चेला बनाएं।
박사도 제자를 삼고 뭐 높은 어떤 고위직들도 제자를 삼고 하나님 말씀 앞에는 전부 제자가 다 됩니다.
परमेश्वर के वचनों के सामने सभी चेले बन सकते हैं।
그래서 제자 삼아서 그들에게 아버지와 아들과 성령의 이름으로 제가 여러분께 가르치는 안식일을 가르쳤으면 가르치세요.
इसलिए परमेश्वर ने कहा, सब लोगों को चेला बनाओ और उन्हें पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा के नाम से बपतिस्मा दो और उन्हें मेरी सब बातें मानना सिखाओ। यदि आपको सबत सिखाया गया है तो उन्हें सबत सिखाइए, यदि आपको फसह सिखाया गया है तो उन्हें फसह सिखाइए, यदि आपने माता परमेश्वर के बारे में सीखा है तो उन्हें माता परमेश्वर जानने दीजिए,
유월절을 배웠으면 유월절을 가르쳐요. 어머니 하나님을 배웠으면 어머니 하나님을 또 안상홍 하나님에 대한 하나님을 배웠으면 그것을 또
और यदि आन सांग होंग परमेश्वर के बारे में सीखा है तो उन्हें उनके बारे में सिखाइए।
이런 어떤 일 날마다 이렇게 가르치는 일과 전도하는 일을
वे प्रतिदिन सिखाने और प्रचार करने से नहीं रुके। तब परमेश्वर ने उन्हें कौन सी आशीष दी?
그때 하나님께서는 또 어떻게 했습니까?
जो उद्धार पाते थे उनको परमेश्वर प्रतिदिन उनमें मिला देते थे।
날마다 믿는 더 주시더라고 했습니다. 예. 그렇게 해서 우리는 70억 모든 민족에게 다 우리 하나님의 복음 듣고 한 사람도 못 들어서 믿지 못했습니다.
ऐसा करके इस वर्ष आइए हम सभी सात अरब लोगों को परमेश्वर का शुभ संदेश सुनने दें, ताकि कोई भी ऐसा न कह सके मैं विश्वास नहीं कर सका क्योंकि मैंने उसे नहीं सुना।
그런 일이 없도록 열심히
मैं आशा करता हूं कि कड़ी मेहनत करके हम सब परमेश्वर की शक्ति का अनुभव करें।
또 그로 말미암아서 하나님의 권능을 우리 모두가 또 경험하고 체험할 수 있는 되기를 바라겠습니다. 성령 받았다는 증거는 이것이 전도로서 전부 나타나게 되어 있으니까 우리가 성령 받았다는 증거, 전도의 열매와 결과로서 하나님께 영광 답할 수 있는 이런 과정을 꼭 하시기를 부탁드리면서 말씀을 마치도록 하겠습니다.
पवित्र आत्मा पाने का सबूत हमारे प्रचार करने के द्वारा दिखाया जाता है। आपसे निवेदन है कि आप प्रचार के द्वारा फलों को उत्पन्न करते हुए परमेश्वर को महिमा दीजिए और इसका जीवित सबूत दिखाइए कि आपने पवित्र आत्मा पाया है। और मैं उपदेश समाप्त करूंगा। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
감사합니다.